हेलो फ्रेंज, चलिए मैं आपको फिर से एक और नए जानका ये डोर्मेट बताने वाली हूँ, जिसे आप आसानी से बना सकते हैं, ये मैंने बिल्कुल ही बिगनर्स के लिए बनाया हुआ है, जिसे जिनको नहीं आता है, जिनको उल्टा सीधा बनाना आता है, वो भी आराम से इसको बना सकते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से इसको मैंने बनाया है, और मैंने इसको 24 फंदों से बनाया है, आप इसे 28 फंदों से या 30 फंदों से या 40 फंदों, 60 फंदे से इस तरह से आप सकती है जितना बड़ा आपको चाहिए यह तो यहाँ पे मैंने यह 24 फंदे से बनाया है और इसमें मैंने पांच कली अपनी बना ली है एक दो तीन चार पांच पर मैं आपको यह शुरू से ही बताऊंगी किस तरह से मैंने यहाँ से शुरूबात की है इसकी फंदे डालके मैंने इसको बनाना शुरू कर दिया है यह इसको बनाना बिलकुल ईजी है और देखिए इसके चारो तरफ आप लेश भी लगा सकते हैं लेश लगा करके यह और भी काफी शुन्दर लगेगा हमारा तो चलिए सबसे पहले हम आपको यह यहां पर इसको बताते हैं किस तरह से मैंने बनाया है बहुत ही सिंपल सा तरीका है बनाने का बहुत आसानी से बहुत ही जल्दी बनके कंप्लीट भी होता है अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इससे जरूर लाइक करें शेयर करें और कमेंट करके भी तो इसको हमने यह देखी मैंने यहां पर अपना 24 फंदा डाल लिया है और 24 फंदे डालके मैंने यह देखी इसकी शुरूर बात कर दी है शुरू से ही तो यहां पर मैं आपको कलर चेंज करते हुए बता रही हूँ यह देखे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, ठारा, उन्निस, बीस 21, 22, 23, 24 इस साइड से हम इस फंदे को बुरने हैं और देखे फिनिशिंग के साथ हमारा बन रहा है अब यह देखे इस साइड से हम इस फंदे को उतारेंगे और धागयों अपनी तरब गुमा लेंगे और सबी फंदों को 22 फंदों को उल्टा उल्टा बनाएंगे लास्ट के दो फंदे हम छोड़ेंगे और देखिए मैं आपको ये दो कलर में बता रही हूँ आपके पास जो भी कलर बच जाते हैं थोड़े थोड़े तो आप इसे मल्टी कलर में भी बना सकते हैं उससे भी क्या है यह बहुत ही सुन्दर हमारा पाइदान लगेगा और इसको आप किसी भी तरह से यूज कर सकते हैं जैसे कि डोर्मेट की जगा या पूजा आसन की तरह या थाल पोस्ट की जगा जैसा चाहें वैसे आप इसे यूज कर सकते हैं तो देखिए यहाँ पर मैंने लाश्ट के दो फंदे छोड़ दिये हैं यहीं से वापिस हो जाएंगे बहुत ही सिंपल सा है गाईज बहुत ही आसानी से आप इसे बना लोगे जिनें उल्टा सीधा बनाना आता है वो आराम से इसको बना सकते हैं क्योंकि हम इसमें दौनों सायद से उल्टा उल्टा बना रहे हैं और कोई हमें इसमें डिजाइन नहीं बना रहे हैं और इसमें हम भाल की तरप से अपना लेश्ट लगाएंगे तो देखिए हर बार हम दो दो फंदे छोड़ते हुए इसको पत्ती को कंप्लीट करेंगे अब यह देखिए आगे हैं सीधी सलाई पे फिर से हम अपना बीस फंदा बुनेंगे और लाश्ट के दो फंदे छोड़ेंगे देखिए दौन सायड से हम इसको उल्टा उल्टा बनाते हुए जा रहे हैं अकि पती में हर कल़र एक पति बनाने के बाद हम अपना कलर चेंज़ करें हैं है प्लीज आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चेनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेश करें देखी दो फंदे फिर से छोड़ दिये हैं यहीं से टन हो जाएंगे और उल्टी श्राइब भी पूरा उल्टा उल्टा बना लेंगे और मैंने अपने चैनल में काफी ड्रेसिस गोपाल जी की भी डाली हुई हैं आप मेरी चैनल में देख सकते हैं जाके तो आईए हम यहां पर अपना दो दो करके 22 फंदा छोड़ते हैं ऐसे ही चार फंदे में छोड़ चुकी हैं दो दो करके यह रेखिए हर बार दो दो फंदे छोड़ते हुए इसको बनाएंगे जैसे यहां पर यह रेखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा ग्यारस लाइया मैंने बनाई हुई हैं तो यानि की दो दो करके हम अपना 22 फंदा छोड़ेंगे तो ग्यारस लाइया यहां पर हो जाएंगी तो आईए ऐसे ही इसको छोड़ते हुए कम्प्लीट करते हैं तो देखिए फ्रेंस मैंने यहां पर अपना 22 करके सब भी फंदे छोड़े लिए हैं और यह देखिए यहां पर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा यहां पर क्यारस लाइया मेरी हो चुकी हैं और यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा दो दो करके हम यानि की ग्यारे दुनी 22 फंदे मैंने छोड़ लिए हैं बहुत ही सिंपल सा है गाइज अच्छे से पूरा वीडियो देखें आपको क्लियर समझ में आ जाएगा यह मैंने आपको बहुत ही सिंपल तरीके से बताया हुआ है अब सभी फंदों को छोड़ने के बाद हम पूरिश लाई को बना लेंगे यहां पर यह दिखी 22 फंदे छोड़ने के बाद हम सभी फंदों को बुन रहे हैं इस तरीके से मैंने इसको बनाया है आप इसमें बड़ा छोता अपने हिसाब से कर सकते हैं और मल्टी कलर में आपके पास थोड़े ठोड़े कलर बच जाते हैं तो हर कलर से आप पत्ती को बना सकते हैं यह देखी तो फंदे छोड़ने के बाद पूरी शलाई को बना लिया है यह देखिए अब पत्ती हमारी बनके कंप्लेट है अब दूसरी पत्ती बनाने के लिए हम अपना यहां से दूसरा कलर चेंज करेंगे यह देखिए इस तरह से पुल्टी शायद से ही आपने कलर को चेंज करना है यह देखिए इस तरह से और कलर कॉंबनीशन आप अपने हिसाब से कर सकते हैं जो भी आपको पसंद है और इसे पुरानी चुन्नी और साड़ी में भी आसानी से बना सकते हैं यह बहुत ही सिंपल सा है दोनों साइड से उल्टा-उल्टा बनाते भी जाना है दो-दो फंदे छोड़ते भी जाना है यह देखिए अब फिर से हम ऐसे ही अपना दो-दो फंदा छोड़ेंगे यहाँ पे और इसको बनाते भी कंप्लेट करेंगे तो देखिए यह तो हमने ऐसे ही कंप्लेट करना है और इसके साथ हम जो लैस बनाएंगे वो मैं आपको सबसे पहले बता देती हूँ देखिए लहस भी हम यहाँ पे अपना छे फंदा डालेंगे इस तरह से यह देखिए एक दो इसी तरीके से मैंने डोल मेट में डाले हुए है तीन चार पांच छे यह देखिए छे फंदे मैंने डाल दिये हैं लैस आप कोई भी कलर से बना सकते हैं चाहे आप इससे बना सकते हैं चाहे आप बिना लैस के ही इसको यूज करना चाहते हैं तो वह भी आप कर सकते हैं तो सबसे पहले हम एक सलाई ऐसे बना लेंगे ये देखिए एक सलाई मैंने बना ली है लेस्ट भी आपको बहुत ही सिंपल सी बता रहे हैं ये देखिए सलाई पे एक फंदे को मैंने बढ़ा लिया तीन, चार, पाच, छे, साथ ये देखिए, इस साइड से हम इस फंदे को उतार लेंगे ताकि अच्छे से इस तरह से फिनिशिंग हमारी आचुके उल्टी स्लाई में कुछ नहीं करना है फिर से मैं एक फंदा बढ़ा रही हूँ, इसमें आपना कंगूरा बना रही हूँ बहुत ही सिंपल सी ये आपको लेस बता रहे है ये देखिए दो फंदे बढ़ चुके है अब इसमें आप चाहे तो आप पांच फंदे बढ़ाएं कंगूरे के लिए और चाहे छे फंदा तीसरा बढ़ चुका है जितना बढ़ा भी आपको चाहिए आप अपने हिसाब से ऐसे ही फंदे बढ़ा सकती है तो तीन फंदा मैंने बढ़ा लिया दोनों साइड से इसे भी उल्टा-उल्टा बनाना है और बस खाली सलाई पे चड़ाते विए फंदे को बढ़ाना है चोथा फंदा हम बढ़ा रहे हैं तो देखी मैं यहाँ पे पांच मां फंदा अपना बढ़ा रही हूँ देखी तीन चार पांच एक दो तीन चार पांच छे एक साइड से हम बुनने हैं और एक साइड से हम इसी तरह से इसको बना रहे हैं ताकि अच्छे से हमारा सिलने के बाद फिनिशिंग आज सके अब ये देखिए यहाँ पे पांच फंदों को घटाओंगी ये देखिए एक दो तीन चार तो देखिए मैंने यहाँ पे पांच मां फंदा भी घटा दिया है अब दो तीन चार पांच छे छे फंदा रह गए हैं और ये देखिए इस तरह से हमारा कंगुरा बन चुका है अब फिर से हम ऐसे ही बनाएंगे उल्टी चलाई को बना लेते हैं फिर से हम यही करेंगे पांच फंदा फिर से बढ़ाएं इस तरह से बहुत ही सिम्बल सा है पांच मां पांच फिर से मैं फंदा अपना बढ़ाना शुरू कर दी ऐसे ही हम इसको बनाते हुए कर लेते हैं और यहाँ पे लगाने के लिए अगर आप ऐसे ही यूच करना चाते हैं तो वह भी आप कर सकते हैं तो दे av incidents मैंने बना ली है लंबीसी ये दिखिए इस तरय से जैखिए इस तरी के से सब लगा हम लें पूरा हो जाएगा उसके बाद हम इस तरीके से यहां पे दिखी इसको रखते हुए ऐसे कि बहुत αν सहली से सिलाइखंव से कि अजम कर लियूंगे उल्टी तरफ से यह दिखी कि इस तरीके यह देखी कि पूरी जब हमारा दोर हेड कमप्लिट हो जाएगा तो उसको इसको उल्टी तरफ से यहां से यह देखिए ऐसे सिलाई कर लेंगे बहुत हलका हलका एक ही धागा लेके हम पूरा अपना सिलाई कर देंगे इस तरीके से तो आईए मैं इसको कर लेती हूँ फिर दिखाती हूँ आपको